आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, प्रश्न है विभिन्न प्रकार के मेरिस्टेमों की स्थिति एवं कार्य बताइए। आइए इस प्रश्न का उत्तर देखते हैं। तो सबसे पहले हम बात करें मेरिस्टेम की, जिसे क्या कहते हैं, विभज्योतक कहते हैं। और इसे क्या कहते हैं, अगर इसके ऊतक होते हैं तो इसे क्या कहते हैं, विभाज्योतिकी। क्या कहते हैं, विभज्योतिकी ऊतक। ठीक है, विभज्योतिकी ऊतक। यह जो ऊतक रहते हैं, यह ऊतक ऐसी कोशिकाओं का समूह होता है जिसमें क्या होता है, बार-बार सूत्री विभाजन करने की क्षमता होती है। क्या होती है, बार-बार विभाजन करने की क्षमता होती है। ठीक है, बार-बार विभाजन करने की क्षमता होती है। और यह जो ऊतक रहते हैं, यह ऊतक इमेच्योर जीवित कोशिकाओं का बना होता है। इमेच्योर को क्या कहते हैं, अवयस्क भी कह सकते हैं। अवयस्क जीवित कोशिकाओं का बना होता है, जीवित कोशिका का बना होता है। ठीक है, इस ऊतक की जो कोशिका रहती है, इस ऊतक की कोशिका कैसी होती है, अविकसित रहती है, तो वह क्या होगी, छोटी होती है, साथ ही साथ अंडाकार तथा बहुभुजी होती है। ठीक है, छोटी होती है, अंडाकार तथा बहुभुजी होती है। और इसकी जो भित्ति रहती है वह किसकी बनी रहती है, इसकी भित्ति सेल्यूलोज की बनी रहती है। किसकी बनी रहती है, सेल्यूलोज की बनी हुई रहती है। ठीक है, और प्रत्येक कोशिका घनाकार कोशिका द्रव्य से भरी रहती है और इनके कोशिका द्रव्य भरा रहता है इनके अंदर। ठीक है, कोशिका द्रव्य। ठीक है, और इसमें एक बड़ा केंद्रक होता है तथा कोशिकाओं के बीच अंतराकोशिकीय स्थान नहीं पाया जाता है। और यह जो ऊतक है यह स्थिति के आधार पर तीन प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं। पहला हो गया शीर्षस्थ, शीर्षस्थ विभाज्य ऊतक या फिर शीर्षस्थ मेरिस्टेमेटिक टिश्यू या एपिकल मेरिस्टेम। ठीक है, दूसरा हो गया पार्श्वस्थ। ठीक है, दूसरा क्या हो गया, पार्श्वस्थ। तीसरा हो गया, यानी कि जो दूसरा है वह क्या है, लेटरल मेरिस्टेम। और जो तीसरा है वह क्या है, अंतर्वेशी विभाज्य ऊतक यानी कि जो अंतर्वेशी मेरिस्टेम। ठीक है, तो जो शीर्षस्थ रहता है वह क्या रहता है, यह ऊतक जड़ तथा जड़ एवं तने के शीर्ष भाग में उपस्थित रहता है। ठीक है, इसकी हमने बता दी कि यह कहाँ स्थित होता है और यह कार्य क्या करता है? यह कार्य करता है लंबाई का, जो पौधे की लंबाई में वृद्धि करवाता है। ठीक है, साथ ही साथ इसमें पौधे की क्या होती है? प्राथमिक वृद्धि होती है। दूसरा है पार्श्वस्थ। तो यह क्या करता है? जो तना रहता है उसका पार्श्व तथा जड़ के पार्श्व तथा तना रहता है उसके भी पार्श्व में उपस्थित होता है। साथ ही साथ यह कार्य क्या करता है? यह भोजन संवहन का कार्य करता है। क्या करता है? जो भोजन संवहन का कार्य करते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि तने की चौड़ाई में वृद्धि हो जाती है। ठीक है, अब क्या है? अब है यह अंतर्वृष्ट। तो यानी कि अंतर्वृषी या फिर इसको अंतर्वृष्ट भी कहते हैं। यह क्या करता है? यह जो पौधे यानी कि जो पत्तियों का जो आधार भाग रहता है, पत्तियों के आधार भाग पर रहता है, यानी कि जो टहनी रहती है उसके पर्व में रहता है। और यह क्या करता है? उसके कार्य क्या करता है? यह उसका करता है वृद्धि। ठीक है, तो हमारा जो प्रश्न था वह था कि विभिन्न प्रकार के मेरिस्टेमों की स्थिति एवं कार्य बताइए, तो हमने बता दिया है इनकी स्थिति तथा कार्य। धन्यवाद दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया होगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।